Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 13.2 से क्वेश्चन नंबर वन करेंगे। The curved surface area of a right circular cylinder of height 14 centimetre is 88 centimetre square. एक राइट सर्कुलर सिलेंडर है जिसका कर्व्ड सरफेस एरिया दे रखा है 88 सेंटीमीटर स्क्वायर और उसकी जो हाइट है वो 14 सेंटीमीटर दे रखी है। Find the diameter of the base of the cylinder. तो इसका जो बेस है ना, इसके बेस का डायमीटर आपको निकालना है, यानी कि ये जो डायमीटर है ये निकालना है। अब जो सिलेंडर होता है वो राइट सर्कुलर सिलेंडर का मतलब ये होता है कि ये नीचे से ऊपर तक बिल्कुल सेम है, इसका जितना डायमीटर नीचे होता है उतना ही ऊपर होता है। दोनों जो इसके फेस होते हैं ऊपर नीचे के, ये सर्कुलर होते हैं और बीच में ये गोल होता है। जैसे कि ये फेविस्टिक देख रहे हैं आप, ये नीचे से ऊपर तक बिल्कुल एकदम सेम साइज की है। नीचे इसका जो ये सर्कल है और ये सर्कल है, ये सेम साइज के होते हैं। तो ये फिगर आपकी सिलेंडर बोली जाती है। जब कहा जाए कि इसका कर्व्ड सरफेस एरिया दे रखा है तो वो सिर्फ साइड साइड का दिया होता है, यानी कि सिर्फ ये वाला पार्ट यही आपको इसके अंदर दे रखा है। तो यहीं से क्वेश्चन की शुरुआत होगी। तो curved surface area of cylinder हमें 88 सेंटीमीटर दे रखा है और curved surface area of cylinder का फॉर्मूला होता है 2 पाई आर एच। ये चीज आपको दे रखी है 88। 2 का 2 हो गया, पाई की जगह पे जहां भी पाई आएगा वहां पे आपको 22/7 यूज करना होता है, या फिर क्वेश्चन में कहीं कहीं पे दे देता है कि आप पाई की जगह 3.14 समथिंग यूज करें, लेकिन जब आपको कुछ ना दिया हो तो आपको पाई की जगह 22/7 ही लेना है। तो यहाँ हो गया 22/7। रेडियस हमको पता ही नहीं है इसके अंदर, तो आर एज इट इज, और जो हाइट है ये 14 सेंटीमीटर है। ये सारा दिया हुआ है 88 के बराबर। अब इसे सॉल्व करेंगे, सॉल्व करके पहले हमारा आर निकलेगा, आर निकल जाएगा। आर का जो डबल होता है वो हमारा डायमीटर होता है। तो यहां मैं सॉल्व कर रहा हूं इसे, तो सेवन वन जार और ये सेवन टू जार फोर्टीन, ये पूरा कट गया। ऊपर ऊपर 2 को 22 से मल्टीप्लाई किया तो 44 हो गया, 44 को 2 से मल्टीप्लाई किया तो ये 88 आ गया और आर इसके साथ में है। 88 R is equal to 88। R की वैल्यू अगर निकालनी है तो यहाँ आर के पास जो 88 मल्टीप्लाई में है ये दूसरी तरफ जाकर यहाँ डिवाइड में चला जाएगा। तो 88 को 88 से डिवाइड किया तो आर की वैल्यू आ गई है 1। तो रेडियस तो हो गया इसका 1 सेंटीमीटर, लेकिन हमें क्वेश्चन में निकालना है डायमीटर। तो therefore diameter of base is equal to twice of R, R का डबल होता है ये, तो 2 into one centimetre is equal to 2 centimetre. तो जो डायमीटर होगा इसका ये 2 सेंटीमीटर का होगा। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।